रेडियंट कैश मैनेजमेंट। फ्राइडे को खुल चुका है, अब तक कोई बड़ा रिस्पॉन्स इसे मिला नहीं है, बट अनिल जी से इस पर लेनी है राय। अनिल जी, क्या करना है इस IPO में?
जी, मेरे हिसाब से तो IPO को लिस्टिंग के बाद ही लेना चाहिए इस कंपनी को।
अच्छा, ओके।
हाँ, लिस्टिंग के पहले नहीं लेना चाहिए, लिस्टिंग के बाद लेना चाहिए।
हम्म
आ, और अगर किस कोई बहुत ही हाई रिस्क लेने वाले इन्वेस्टर्स और लॉन्ग टर्म के लिए पैसा लगाना चाहते हैं, उनके लिए ठीक है कि भाई दस पंद्रह परसेंट, पाँच दस परसेंट अगर लिस्टिंग नीचे हो भी जाए तो हमें फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि हम लॉन्ग टर्म के लिए लगाते हैं।
हम्म हम्म
लिस्टिंग के बाद थोड़ा और नीचे ले सकते हैं।
जी हम्म
अगर आपकी वो ओपिनियन है तो ही लिस्टिंग के, लिस्टिंग में के हिसाब से या पहले लगाएं, अदरवाइज बेहतर है आप लिस्ट होने के बाद खरीदें।
हम्म
कुछ अच्छी चीज़ें हैं कंपनी में और कुछ कम अच्छी, जो वैसे चीज़ें ज़्यादातर अच्छी हैं जो मैं बता दूं आपको।
जी
पहली चीज़ तो कि प्रमोटर्स बहुत ही एक्सपीरियंस्ड है, इस बिजनेस का अच्छा खासा उन्हें अनुभव है, बिजनेस में ग्रोथ भी अच्छी रही है अभी तक, और प्रमोटर्स का पूरा कंट्रोल बिजनेस पे बहुत अच्छा है।
जी। हम्म जी
आर्मी में उन्होंने सेवाएं दी है, तो ये वाले जो रिस्क वाले बिजनेसेस होते हैं वो हैंडल करने का पूरा अनुभव है। दूसरी जो अच्छी बात है कंपनी के बारे में, इसके फाइनेंशियल्स काफ़ी बढ़िया है।
हम्म
कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, आ, खाली छोटा मोटा वर्किंग कैपिटल का लोन है, कैश फ्लो हेल्दी है।
जी। हम्म हम्म
एक कोविड वाले साल को छोड़ दो, अदरवाइज लगातार कैश फ्लो कैश फ्लो बढ़िया मिले हैं। तीन सबसे बड़े प्लेयर हैं कैश रिटेल कैश मैनेजमेंट में, उनमें से ये एक है, तो मार्केट लीडर भी है।
जी हम्म जी
ग्रोथ लगातार हो रही है, एसेट लाइट मॉडल है, बहुत ज़्यादा इनको एसेट में पैसा डालने की ज़रूरत नहीं है।
जी।
तो उस लिहाज से आप देखेंगे तो सब कुछ अच्छा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। ये एक और अच्छी बात है। अब जो कुछ थोड़े बहुत नेगेटिव है, एक तो ये कि वैसे दो चीज़ें हैं कि जैसे जैसे डिजिटाइजेशन डिजिटाइजेशन पर जो सरकार का फोकस है, उसके चलते हुए कैश ट्रांजेक्शन कम होते हैं। कैश ट्रांजेक्शन कम होंगे तो कैश सर्कुलेशन कम होने की संभावना होती है। अभी तक वो ट्रेंड दिखा नहीं है, कैश सर्कुलेशन है और आगे बढ़ना चाहिए।
राइट।
वो इकोनॉमी की साइज अगर बढ़ती है तब तो कोई दिक्कत नहीं, तो उस लिहाज से छोटी सी रिस्क कोई खास नहीं वो, क्योंकि इकोनॉमी बढ़ रही है।
तो सब होता है। हम्म हम्म
अगर इकोनॉमी ना बढ़े और डिजिटाइजेशन बढ़े तो फिर आपका कैश सर्कुलेशन कम होगा, जितना सिस्टम में कैश कम होगा उनका बिजनेस प्रोपोर्शनेटली कम होने के रिस्क रहती है।
हम्म
तो ये छोटी सी रिस्क खास है नहीं कोई ऐसी, लिखने के लिए लिखना पड़ता है। अब आइए जो दिक्कत है वो वैल्यूएशंस पे है, सस्ता नहीं है।
हम्म
आजकल के मूड माहौल को देखकर इन्हें थोड़ा सस्ता देना चाहिए।
यस।
कंपनी में हर चीज़ बढ़िया है, वैल्यूएशन सस्ते चाहिए।
हम्म
देखिए एस आई एस इससे मिलता जुलता कारोबार करने वाली कंपनी है, सत्रह अठारह के पी मल्टीपल पर मिल रही है।
हम्म
सी एम एस इन्फो इक्कीस बाईस के मल्टीपल पर है। ये नई कंपनी होने के बावजूद छब्बीस के मल्टीपल पर है, करेक्ट।
हम्म
और साइज और रेवेन्यू के हिसाब से देखा जाए तो इन तीनों में सबसे छोटी है, राइट।
हम्म
सो फिर क्या वजह है कि हम इसे ज़्यादा मल्टीपल दें? तो सब कुछ बढ़िया होने के बावजूद वैल्यूएशन थोड़े थोड़े से महंगे, और दूसरा है कि आजकल लिस्टिंग पर पैसा बनाना बड़ा हो गया भारी काम। सो बेहतर यही है कि आप लिस्ट होने के बाद ही थोड़ा सस्ता मिले आपको, अच्छा करेक्शन रहा है दस पंद्रह परसेंट बीस परसेंट का, जो भी उस समय के मूड माहौल के हिसाब से, तब पैसा लगाना ज़्यादा ठीक है।
समझ
तो लिस्टिंग के बाद खरीदें, अभी नहीं। कंपनी प्रमोटर सब ठीक है, महंगा है बस।
महंगा है और इस समय महंगा है जब हम देख रहे हैं सस्ते वाले भी लिस्टिंग पर आपको कुछ ज्यादा एक्शन दिखा नहीं रहे।
हाँ, जिन जो जो पच्चीस पच्चीस पैंतीस पैंतीस टाइम भर रहे हैं उनमें भी लिस्टिंग में पैसा नहीं बन रहा, तो दूसरों की तो बात ही छोड़ दीजिए।
समझ गया सर। ओके, तो लिस्टिंग के बाद ही देखिए अब IPO की एक स्टैंडर्ड एक व्यू बनाकर चलिए, स्पेशली अगर ये एक्सपेंसिव IPO आ रहा है जो ये है। रेडियंट कैश मैनेजमेंट लिस्टिंग के बाद इस पर लेंगे नजर।